ओम शांति शांति ओम शांति।
बीते मंगलवार को मध्य प्रदेश के हरदा में पटाखा फैक्ट्री में हुए भीषण हादसे से पूरा देश प्रदेश शोकमग्न है। इस ब्लास्ट में अब तक 11 से अधिक लोगों की मौत की पुष्टि हुई है, वहीं 50 से अधिक लोग घायल बताए जा रहे हैं और अभी भी सर्च ऑपरेशन जारी है। जिस बेसमेंट में बारूद रखा गया था और मजदूर काम कर रहे थे, उसका मलबा हटाया जा रहा है। घायलों को इंदौर और भोपाल के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हरदा में हुए इतने बड़े हादसे से हर व्यक्ति सकते में आ गया है, लेकिन इसी बीच बीजेपी के केंद्रीय नागरिक एवं उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया नाचते गाते नजर आ रहे हैं। जब पूरा हरदा आग की लपटों से जूझ रहा था, उस वक्त ज्योतिरादित्य सिंधिया ढोल बजा रहे थे। दरअसल ज्योतिरादित्य सिंधिया गुना के ग्राम उमरी में आयोजित आदिवासी सम्मेलन में सम्मिलित होने पहुंचे थे, जहां उन्हें आदिवासी समाज के साथ उन्हीं की शैली में नृत्य किया व ढोल भी बजाया, जिसके बाद अब कांग्रेस ने उन पर निशाना साधा है। बुधवार सुबह यानी आज मध्य प्रदेश कांग्रेस के एक्स हैंडल पर पोस्ट किया गया, मरी हुई संवेदनाओं का जिंदा आदमी देखिए। हरदा विस्फोट से जब पूरा प्रदेश गमगीन था, लाशों की संख्या और आग की लपटें लगातार बढ़ रही थीं, तब बीजेपी नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया ढोल बजा रहे थे। सिंधिया जी, आत्मा तो पहले ही मर गई थी, अब संवेदनाएं भी नरक सुधार गई हैं क्या? ये कौन सा अहंकार है जो मौतों का जश्न मना देता है? आपको बता दें, गुना दौरे पर ही धाकड़ समाज के एक कार्यक्रम में शामिल हुए केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने हरदा की घटना पर दुख जताते हुए मृतकों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए दो मिनट का मौन धारण किया।